हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के केमिस्ट्री के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इससे पहले हम लोग सेट पाँच तक देख चुके थे, तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सेट छः। दोस्तों, आप बस सीधत से अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि यह जो, जो सेशन है बहुत ही महत्वपूर्ण आज की होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आज का फर्स्ट नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि रावा का घनत्व क्या होता है। ए, बी, सी और डी यहाँ पे ऑप्शन दे दिया गया है। डेंसिटी ऑफ क्रिस्टल is, तो इसका घनत्व क्या होता है, उम्मीद करते हैं आप इसका आंसर दे दिए होंगे। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, यानी कि जेड गुने M upon A Q into A naught, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. Answer आप अपना टाइप करते चलेगा दोस्तों, और इस वीडियो को जरूर शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे, in which of the following pairs of structures are tetrahedral and octahedral voids, यानी कि निम्नलिखित युग में से चतुष्फलक एवं अष्टफलक रिक्तियाँ होती है। बी सी सी और F C C, H C P और S C C, S C P और सी सी पी और बी सी सी और एस सी पी। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, एच सी पी और सी सी पी, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों, C is the right answer for this question. और यहाँ पे देख रहे होंगे प्रश्न को कि के बी बराबर डेल्टा टी बी, जबकि घोल की मोललता होती है वन, टू, थ्री और फोर। के बी बराबर delta T B when molality of solution is one, two, three, four, यहाँ पे ऑप्शन दे दिया गया है। तो जल्दी से आप अपना आंसर टाइप कर दीजिए। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ गए हैं, यानी कि वन, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों, ये ऑप्शन है क्यों गड़बड़ दे दिया है, यहाँ पे जी दे दिया गया है ए के साथ, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों, चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि प्रतिक्रिया two N two N two O five से रिलेशन होगा four N O two plus O two का वेग स्थिरांक इतना दिया गया है, तीन गुने दस के पावर माइनस पाँच प्रति सेकेंड है। यदि प्रतिक्रिया का दर इतना दिया गया है, यानी कि दो दशमलव चार गुने दस के पावर माइनस पाँच मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड है, तो एन टू ओ फाइव का सांद्रण मोल प्रति लीटर में क्या होगा? तो जब इसे ज्ञात करते हैं, इसका न्यूमेरिकल भी हम जल्द से ही बता देंगे। तो जब इसे ज्ञात करते हैं तो इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए? तो जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं, यानी कि जीरो दशमलव आठ, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों, ये आंसर आप अपना बताते चलेगा दोस्तों, इससे पता लगेगा कि आपकी तैयारी कितनी धाकड़ तरी-, तरीके से हो रही है दोस्तों। और अगर चैनल से अगर नए जुड़े हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जितने भी अब सेशन आएंगे वह सभी बोर्ड से रिलेटेड ही होंगे। अगर इन सेशनों को अगर अच्छे से आप तैयारी कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट कहते हैं आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से एक भी प्रश्नोत्तर अब छूटने वाले नहीं हैं दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि कौन सा वक्तव्य गलत है, ए है, बी और सी और यहाँ पे डी दिया गया है ऑप्शन। तो P naught minus P S upon P zero बराबर घोल का मोल प्रभाज, क्या ये सही है? और बी ये सही है, पाई बराबर सी आर टी और डेल्टा टी एफ बराबर हो जाएगा K F upon K B into delta T B. तो इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए? तो जो भी दोस्त यहाँ पे कौन सा वक्तव्य गलत होता है, तो यहाँ पे गलत पूछा है दोस्तों, तो गलत ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे तो ये तो सही होता ही है, पी या पाई से दर्शाया जाए तो पी बराबर सी आर टी होता है या पाई से भी दर्शाया जाता है तो सी बराबर पी बर, क्यू बर, पाई बराबर हो जाएगा सी आर टी, ये भी तो सही होता है, ये भी सही हो जाएगा। लेकिन इसमें थोड़ा सा डाउट आ रहा है ए और बी में, तो आप अगर आपको मालूम होगा तो आप बताने का कोशिश करिएगा कि इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। घोल, घोलक का मोल प्रभाज का या घोलिया का मोल प्रभाज का, यहाँ पे इन दोनों में थोड़ा सा डाउट हो रहा है, हमें तो लग रहा है, मतलब आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा, हम पिन अप कर देंगे दोस्तों, ठीक। तो आप कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए। मान लीजिए हम गलत बताएंगे तो थोड़ा गलत हो ही जाएगा, तो थोड़ा सा आप कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा, नहीं तो हम वीडियो समाप्त होता है तो हम इसका आंसर खोज कर हम पिन अप कर देंगे दोस्तों। अभी आपको मालूम होगा तो सही आंसर सौ परसेंट सही आंसर बताने का प्रयास कीजिएगा, ठीक। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न में देखते हैं। और यहाँ पे सिक्स नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे कि बेंजोइक अम्ल का बेंजीन घोल में वेंट ऑफ गुणांक क्या होता है। तो वन हाफ गुणांक यहाँ पे पूछा गया है बेंजीन घोल का, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह जीरो दशमलव पाँच हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन और जो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे है कि जलीय एन ए ओ एच के विद्युत विच्छेदन के कैथोड एवं एनोड पर मुक्त गैसों की मोलों की संख्या कितनी होती, यानी कि मोलों का अनुपात क्या होता है। तो पूछा है कि जलीय यानी कि during the electrolysis of aqueous N A O H the mole reaction ration of gases liberated at cathode and anode is. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ये दो अनुपात एक के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दो अनुपात वन। और या ये, ये जो सेशन है थोड़ा सा हार्ड लग सकता है कि इसमें हार्ड क्वेश्चन ले लिया गया है दोस्तों, थोड़ा सा आपको हार्ड लगेगा, लेकिन कोई बात नहीं है। हार्ड और हल्का सवाल से ही हम लोग ऐसी तैयारी कर लेंगे कि बोर्ड एग्जाम में कोई भी सवाल आए, हार्ड या आए या नॉर्मल आए, हम लोग आसानी से बना सकते हैं, ठीक। अगर हार्ड आएगा तो इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा, तो आप लोग जल्दी से इस प्रश्नों को याद कर लेने का प्रयास कर लीजिएगा, क्योंकि अगर हार्ड आएगा तो यहीं से क्वेश्चन आएगा। और अम्लीय एफ ई टू घोल के चालीस एम एल जीरो दशमलव पाँच एम को बत्तीस एम एल के एम एन ओ फोर घोल के पूर्णतः उदासीन करता है तो के एम एन ओ फोर घोल का मोलरता क्या हो सकती है? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? तो जल्दी से आप कमेंट कर दीजिए। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि K two C R two O seven N A C L और सांद्र H two S O four के मिश्रण को गर्म करने पर लाल धूम प्राप्त होता है, तो लाल धूम का अणुसूत्र क्या हो जाएगा? तो इसका जो अणुसूत्र होता है C R O two C L two इसका अणुसूत्र होता है। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये थोड़ा सा हार्ड सेशन लग सकता है, लेकिन कोई बात नहीं है, आपसे ये सभी क्वेश्चंस आपको हल्का लगेगा, ठीक, अगर इस सेशन को अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो। तो यहाँ पे कोकोनट चारकोल के द्वारा कौन सा आदर्श गैस अशोषित नहीं हो नहीं होता है? काफ़ी अच्छा सवाल है कि कोकोनट चारकोल के द्वारा कौन सा आदर्श गैस अवशोषित नहीं होता है? हीलियम, नियॉन, आर्गन या रेडॉन। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं यानी कि हीलियम, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक्स ई एफ सिक्स के जलांशन से प्राप्त नहीं होता है। यहाँ पे इनमें से कौन सा जो कि इसके जलांशन जब होता है तो प्राप्त नहीं होता है, यानी कि हाइड्रोलाइसिस जब करते हैं तो। तो इसका राइट आंसर क्या क्या आना चाहिए? तो यह हो जाएगा एक एक्स ई ओ फोर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है वो सही आंसर के साथ राइट आंसर भी हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि which has maximum pH in aqueous solution, यानी कि जलीय घोल में किसका पीएच मान महत्तम हो जाएगा? N A C L O, N A C L O two, N A C L O three, N A C L O four. तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि किसका महत्तम मान हो जाएगा यहाँ पे बताना है। तो एन ए सी एल ओ के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है और सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे बताना है कि इनमें से कौन सबसे शक्तिशाली ऑक्सीकारक है। तो ऑक्सीकारक यहाँ पे पूछा गया है कि सबसे शक्तिशाली ऑक्सीकारक कौन हो जाएगा। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं यानी कि H H C L O, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों, A is the right answer for this question. और यहाँ पे बताना है कि इनमें से किस यौगिक में डी पाई और पी पाई बंद होता है, C O two, S I O two, X E F two या S O four two minus. तो डी पाई पी पाई किस में होता है, which compound is D pi P pi bond exist. तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं एस ओ फोर और टू माइनस, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
D is the right answer for this question. अगर सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे अवकारक पूछा है दोस्तों कि सबसे शक्तिशाली अवकारक कौन सी होती है, the strongest reducing agent is, तो F minus C L minus B R minus और आई माइनस। तो यहाँ पे बताना है कि सबसे शक्तिशाली अवकारक कौन सा हो जाएगा। अगर दोस्तों अवकारक कहेगा तो आयोडीन हो जाएगा, अगर ऑक्सीकारक कहेगा तो फ्लोरीन हो जाएगा। तो यहाँ पे अवकारक के साथ इसका राइट आंसर चलाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आई माइनस। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे सोलह नंबर प्रश्न को, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि कौन सा जल के संपर्क में वॉर्टेक्स वलय बनाता है, P S three, P two H four, N S three या एन ओ टू। यानी कि वॉर्टेक्स कौन सा वलय बनाता है, which gas forms vortex rings in contact of air, यानी कि कौन सा गैस जल के संपर्क में वॉर्टेक्स वलय बनाता है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर दाग दीजिए कमेंट बॉक्स में कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जो भी दोस्तों P two A H four के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि प्रोपाइन सोडियम के तरल अमोनिया की उपस्थिति में प्रतिक्रिया कर यौगिक ए बनाता है, ठीक, और यौगिक ए यौगिक बी से प्रतिक्रिया कर टू ब्यूटाइन बनाता है, तो वह बी यौगिक कौन सा हो, हो जाएगा। तो वह जो बी यौगिक होता है वह मेथ मेथेनो ब्रोमे ब्रोमोमेथेन होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों इस पर एक वीडियो बनाएंगे कि कौन सा टू ब्यूटाइन बनाता है, इस पर एक वीडियो आएगी कि कैसे कैसे होता है, एक्स और वाई का मान कैसे कैसे ज्ञात किया जाता है, उसी प्रकार से इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि C S three X M G और ईथर के उपस्थिति में यहाँ पे एक कौन सा बनेगा, और C S three C H O यानी कि मेथे एथेनॉल की उपस्थिति जब होगा तो बी यहाँ पे क्या बनेगा, और फिर जब एच टू ओ के साथ प्रकृति प्रतिक्रिया जब कराते हैं तो यहाँ पर सी कौन सा हो जाए, यानी कि यौगिक सी का ही मान बताना है कि कौन सा यौगिक सी होगा। तो इस पर एक वीडियो आने वाली है बहुत ही जल्द, तो इस पर इसमें ओनली फॉर आंसर बता देते हैं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो बी सॉरी जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे देख रहे होंगे ये सेकेंडरी अल्कोहल हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि इनमें से कौन अम्ल ग्रिग्नार्ड अभिकर्मकों से नहीं बनाया जा सकता है, formic acid, acetic acid, isobutyric अम्ल और बेंजोइक एसिड। तो इनमें से कौन अम्ल ग्रिग्नार्ड अभिकर्मकों से बने, बनाया नहीं जा सकता है। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं फॉर्मिक एसिड, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। ये जो आप लोग क्वेश्चंस देख रहे हैं ये थोड़ा सा हाई लेवल का क्वेश्चंस हो जाएगा दोस्तों। कुछ कुछ क्वेश्चंस आपको बहुत ही क्वेश्चंस जो है आपको बुझा रहा होगा, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन आपको थोड़ा सा हार्ड लग रहा होगा, लेकिन कोई बात नहीं है दोस्तों। इस पर एक अच्छे से वीडियो बनाएंगे तो आपको हार्ड वो क्वेश्चंस आपको बिल्कुल ही आसानी से समझ में आ जाएगा। आर्सेनिक औषधियों का मुख्य मुख्यतः किसके उपचार में उपयोग किया जाता है? पीलिया, तपेदिक, हैजा और गोनोरिया। तो आर्सेनिक औषधियों का मुख्यतः किसके उपचार में उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गोनोरिया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि निम्नलिखित में कौन से फेहलिंग घोल के साथ लाल अवक्षेप देता है? तो यहाँ पे बताना है कि कौन से घोल के साथ लाल अवक्षेप देता है, बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो ये जो देता है मेथे मेथे मेथ एथ इथेनॉल देता है, ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे इंग्लिश में लिख दिया गया है कि which arrangement is correct regarding increasing order of stability, A B और सी और डी। थोड़ा सा हार्ड ये क्वेश्चन लग सकता है, लेकिन कोई बात नहीं, इसमें ओनली आंसर जान लेते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये ऑप्शन वाला जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। ये कभी भी आपके बोर्ड एग्जाम में ये सवाल नहीं पूछा गया है कि which arrangement is correct regarding increasing order of stability, ये कभी आपके बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, ठीक। तो इसको बहुत ही हार्ड लेवल में चला जाएगा। ये जानते हैं किस लेवल का है, ये जब आईआईटी आप देंगे, आईआईटी या जेई, उसमें ये क्वेश्चंस का लेवल ये पूछा जाता है दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि निम्न निम्न में से कौन एम्फोटेरिक है। एम्फोटेरिक क्या होता है यहाँ बताना है कि कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं एल ओ एच थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से किसका बंधन कोण अधिक होगा, H O C L, H O B R, H O I या एच टू ओ। तो बंधन कोण यहाँ पे बताना है कि किसका अधिक होगा। तो जो अवकारक होता है उसमें ही ज़्यादा बंधक पाया जाता है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा option number C H O I. और यहाँ बताना है कि C S three C L K C N की उपस्थिति में ए और एच टू ए, और जब ये एच प्लस आयन से अभिक्रिया कर, करेगा तो यौगिक कौन सा यहाँ पे बनेगा। तो ये जो यौगिक बनता है मेथ एथ एथेनोइक एसिड बनता है, यानी कि C S three C double O और एच बनता है, इथेनोइक एसिड बनता है। ऑप्शन नंबर जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा।
और यहाँ पे है कि कौन कार्बोनेट नहीं बनाता है। कार्बोनेट यहाँ बताना है कि कौन सा यौगिक नहीं बनाता है। N O N A two C O three, C A C O three, F E C O three और C U C O three. Carbonate यहाँ पे जो नहीं बनाएगा दोस्तों वह F E C O three नहीं बना पाएगा। इनका ऑप्शन जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे फॉर्मल्डिहाइड और फिनॉल को गर्म करने पर प्राप्त होता है बेकेलाइट, रेजिन, पॉलीस्टाइरीन और एल्डोल। आपको ये क्वेश्चन से का हाई लेवल देखकर ही आप थोड़ा सा घबरा गए होंगे, लेकिन इस प्रकार से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा दोस्तों। इस बार आप लोग निश्चिंत रहिए, बहुत ही अच्छा सवाल इस बार आने वाला है, ताकि आप उसे बिल्कुल ही आसानी तरीके से हल कर पाए दोस्तों। इतना हार्ड आपके बोर्ड एग्जाम में इस बार नहीं आने वाला है, बिल्कुल ही आसान आएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर जो ए है बेकेलाइट, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और दोस्तों इसका पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप से ज्वाइन होते होते हैं, तो इसका पीडीएफ आप लोग ले सकते हैं। और ये, ये तो बेंजीन नहीं कह सकते हैं, लेकिन मान लीजिए ये तो ये बेंजीन नहीं है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक, क्योंकि बेंजीन में तीन जगह से डबल बॉन्ड जुड़ा रहता है, लेकिन यहाँ पे एक बंधन है। मेथ एथ प्रो ब्यूट पेंट हेक्स, ये हेक, हेक्सेन, हेक्सेन, हेक्सीन के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा, यानी कि हेक्सीन बनेगा दोस्तों, ठीक। तो यहाँ पे बताना है कि कौन से इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका जो राइट आंसर होता है वह बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, ठीक। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण, इस भारी महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। थोड़ा सा ये, ये क्वेश्चन हार्ड लेवल का है, लेकिन इस प्रकार से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, आप लोग घबराइएगा नहीं दोस्तों, ठीक। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।